हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। दोस्तों, Mains A Day इनिशिएटिव में आपका एक और बार स्वागत है। हर साल ये इनिशिएटिव आता है, फ्री इनिशिएटिव रहता है, जहां पर हम मेंस का एक सवाल हर रोज़ डिस्कस करते हैं। दोस्तों, इस बार जो मेंस का इनिशिएटिव है वो एक और जो चीज़ इसमें खास है वो क्या है कि शेड्यूल के साथ है कि आपको डेली शेड्यूल दिया गया है कि कौन सा सब्जेक्ट कब डिस्कस होगा। पैरेलली दोस्तों, ये तो है एक फ्री इनिशिएटिव कहलाता है मैड। अगर आप चाहते हैं और चीज़ों के बारे में और ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करना मेंस के, जहां पर पाँच या छः सवाल हर रोज़ डिस्कस हो रहे हैं, आप हमारा मेंस का क्रैश कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं और टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, ये सभी कुछ हमारी वेबसाइट Sleepy.Classes.com पर अवेलेबल है। अगर आप मेंस दे रहे हैं और थोड़ा सीरियस अटेम्प्ट देना चाहते हैं, डेफिनेटली ज्वाइन कीजिए। बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव तरह से आपके लिए हम बेस्ट कंटेंट अवेलेबल करवा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं आज का सवाल।
दोस्तों, मेंस का आंसर डिस्कस करने से पहले आपको बता दें कि जीएस मेंस की आंसर राइटिंग का हमारा बैच शुरू हो गया है। 108 डेज का ये बैच है, राइट। 108 डेज में 108 क्वेश्चंस आएंगे, रोज का एक क्वेश्चन आएगा और एक नया सब्जेक्ट डील के करेंगे रोज। हर रोज एक डिफरेंट सब्जेक्ट से क्वेश्चन, क्वेश्चन आएगा एंड आपको उसका आंसर लिखना है, हमें भेजना है, उसको हम चेक करेंगे, उस पर फीडबैक देंगे, आपको वो करेक्टेड आंसर कॉपी भेजेंगे, उसका एक वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे और ये सब कुछ चलेगा एक सेट स्केड्यूल के अकॉर्डिंग। गिवन डे का आपको कैलेंडर मिल जाएगा कि किस दिन कौन सा क्वेश्चन आना है एंड उसी स्केड्यूल के अकॉर्डिंग ही आपको क्वेश्चंस आएंगे और आपने आंसर लिखने होंगे। ऑब्जेक्टिव क्या है कि आप में राइटिंग की एक हैबिट लेके आनी, एक डिसिप्लिन लेके आना कि रोज आप एटलीस्ट एक आंसर लिख रहे हैं अपने मेंस के लिए, राइट। इसमें evaluation, PDF of the model answer and video solution of the model answer भी आपको मिलेगा। अगर आपको इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन चाहिए, आप हमारी वेबसाइट www.sleepyclasses.com पे जाइए, वहाँ पे आपको ये एक बैनर मिलेगा, बैनर पे क्लिक कीजिए और आपको हमारे इस पूरे कोर्स की इंफॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी। स्केड्यूल यहाँ पे आपको लगा हुआ मिल जाएगा। आ, ये जो है ऑर्डर सेम रहेगा, ऑर्डर में कोई डिफरेंस नहीं है। जहाँ तक डेट्स का आ, सवाल है, डेट्स आपके इस Mains answer writing बैच 1 के अकॉर्डिंग लगी होंगी, राइट। कॉस्ट है इसकी 10,000 including all government taxes of GST, right. तो ये Mains answer writing बैच। चलिए देखते हैं आज का सवाल। अब
हेलो फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं आज के क्वेश्चन को। अब आज का क्वेश्चन जो है काफ़ी फैक्चुअल है। अब कई क्वेश्चंस जो होते हैं काफ़ी एनालिटिकल होते हैं, ठीक है, जैसे कि हमने देखा था पिछले क्वेश्चन के अंदर जो कि डील करता था with prime minister, council of ministers as well as the PMO, right. तो वहाँ पे जो है आपकी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग और उसका एनालिसिस बहुत ज़्यादा क्रूशियल होते हैं, राइट। यहाँ पे क्या है ना, दिस क्वेश्चन is extremely factual and यहाँ पे जो है ए आपको क्लैरिटी होनी चाहिए कि फाइनेंस कमीशन क्या है, क्या आर्टिकल्स है जिसके साथ डील करते हैं, so on so forth. But the most important part, fifteenth finance commission और इसकी जो पहली रिपोर्ट की रिकमेंडेशंस आई हैं, क्या उसके अंदर नई नई चीज़ें आई हैं, ये फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। अगर आपको ये पता नहीं होंगे तो there is nothing you can really do about the answer. ठीक है, fifteenth finance commission again very important, तो इसकी चीज़ें जो है आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब क्या है इसके बारे में उसको भी देख लेते हैं। आर्टिकल 280 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का वो प्रोवाइड करता है फॉर फाइनेंस कमीशन। ये चीज़ जो है ये आप सबको पता होनी चाहिए। ये कॉन्स्टिट्यूट की जाती है finance commission by the president every fifth year, और इसके मेंबर्स और जो चेयरमैन हैं दोनों ही अपॉइंट, सारे ही जो है अपॉइंट किए जाते हैं by the president. However constitution जो है इनकी क्वालिफिकेशंस नहीं स्टेट करता, ना ही चेयरमैन की ना ही इनके जो वेरियस मेंबर्स हैं उनकी। ये क्वालिफिकेशन जो है किसके द्वारा डिटरमिन की गई हैं? ये क्वालिफिकेशंस जो है डिटरमिन की गई हैं पार्लियामेंट द्वारा। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है ये भी याद रखना। ठीक है, हमें पता है जैसे कि चेयरमैन जो है वो होते हैं जिनके पास बहुत एक्सपीरियंस होता है पब्लिक अफेयर्स में, बाकी मेंबर्स जो है उनमें से कोई जज होते हैं या फिर जो सेकंड मेंबर है उनके उनको एक नॉलेज होनी चाहिए फाइनेंस एंड अकाउंट्स की। Then another member should be very well experienced in financial matters and lastly a member should have a special knowledge of economics as well. However यहाँ पे जो है क्योंकि आपके पास लिमिटेड वर्ड्स हैं एंड फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन की जो डिटेल्स है काफ़ी ज़्यादा वर्ड्स लेंगी, तो ज़रूरी है आप फाइनेंस कमीशन के बारे में ये सब डिटेल्स ना लिखें। अब मेन काम क्या होता है फाइनेंस कमीशन का, ये लिखना जरूरी है। इसका काम है रिकमेंडेशंस देना regarding the distribution of net proceeds of taxes between centre and states and also amongst the states. और ये किस बेसिस पे करता है, वेरियस फॉर्मूलाज ये जो है डिवाइस करता है जिनके बेसिस पे डिस्ट्रीब्यूशन होती है। साथ ही में प्रेसिडेंट जो है अपार्ट फ्रॉम दिस और भी कोई मैटर जो है रेफर कर सकते हैं जो कि फाइनेंस से जो है रिलेटेड हो टू द फाइनेंस कमीशन. अब फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन जो है कॉन्स्टिट्यूट की गई थी under the chairmanship of mister N K Singh. ठीक है, टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो है बहुत इंपॉर्टेंट है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के, क्योंकि ये बहुत ब्रॉड थे और उनको काफी ज्यादा एक्सपैंड किया गया था और इसीलिए जो है इनके कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स भी थे। ठीक है, एक तो ऑब्वियस जो इनका काम था ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, इसके अलावा इनका काम था जो इन्होंने रेकमेंड किया, इन्होंने बोला कि एक मॉनिटरेबल, ठीक है, कि जिसके बेसिस पे आप मॉनिटर कर सके कोई performance criteria for national schemes and policies, आप वो बनाएं। साथ में कुछ ऐसे funds for India's defence and security needs, and क्योंकि रीऑर्गेनाइजेशन हुई थी of the state of Jammu and Kashmir into two union territories of J and K as well as Ladakh, ठीक है, <clears throat> तो उनके लिए भी जो है उनके रिसोर्सेज के रिगार्डिंग भी जो है रिकमेंडेशन देनी थी, राइट। अब साथ ही में जो टर्म था इस फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का वो भी बहुत ज़्यादा एक्सटेंड किया गया because of the kind of exigencies that had emerged, right. पहले जो है आपकी फेडरल रिलेशंस के अंदर जो चेंजेस आए, डिफेंस के रिगार्डिंग जो इंपॉर्टेंट चीज़ें एडिशन की गई, साथ ही में फिर कोरोना वायरस का पैंडेमिक भी जो है आ गया। अब जो फर्स्ट रिपोर्ट थी ऑफ 2020-21 वो सबमिट की कर दी गई थी और इसी रिपोर्ट के अंदर जो है बहुत इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशंस थे। क्या है ये रिकमेंडेशंस? पहला है with regard to devolution of taxes to states. ये जो है पिछले फोर्टीन फाइनेंस कमीशन जिन्होंने 42% का एक मेजर जंप दिया था, उससे 1% का डिक्रीज हुआ है टू 41%, और ये डिक्रीज किया गया है basically to provide for resources from the central government to the two new UTs of Jammu and Kashmir and Ladakh. फिर क्राइटेरिया ऑफ डेवोल्यूशन, हमने बोला था कि एक फॉर्मूला जो है डिवाइस किए जाते हैं, उनके अंदर जो है वहां पे भी कुछ चेंजेस आए हैं। तो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने क्या फॉर्मूला यूज किया है, यहाँ पे उन्होंने जो मेन चीजें, जो मेन क्राइटेरिया इंक्लूड किए हैं वो आते हैं 45% है इनकम डिस्टेंस के लिए, ठीक है। आ, उसके बाद आपका जो 15% है वो है पॉपुलेशन के लिए इन सेंसस 2011, 15% था फॉर द एरिया, 10% है for forest and ecology and 12.5% है डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस के लिए एंड लास्टली 2.5% है टैक्स एफर्ट के लिए, ठीक है। बेसिकली अब ये डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस क्राइटेरिया जो है ये इंट्रोड्यूस किया गया था फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन द्वारा पहली बार, जहां पे उन्होंने रिवॉर्ड किया है ऐसे स्टेट्स को जिन्होंने बहुत अच्छे एफर्ट्स किए हैं और, और वो कंट्रोल कर पाए हैं अपनी पॉपुलेशन जब आप उनको कंपेयर करते हैं 1971 के डेटा के साथ। साथ ही में जो टैक्स एफर्ट का क्राइटेरिया है वहां पे भी जो है रिवॉर्ड मिला है टू स्टेट्स जिनकी हायर टैक्स कलेक्शन एफिशिएंसी थी, ठीक है। तो क्योंकि उन्होंने ज्यादा एफिशिएंटली अपना टैक्स कलेक्ट किया तो उनको भी रिवॉर्ड किया गया है, ठीक है। साथ ही में जो इनकम डिस्टेंस है वो ऑब्वियसली बताता है ऐसे लोगों को, ऐसे स्टेट्स को जो कि अभी पिछड़े हुए हैं from other states, right, in terms of income. तो एक स्टेट को चुन लेते हैं जिनकी जो है income as a model use की जाती है और उनसे बाकी स्टेट्स कितने दूर है उनके बेसिस पे जो है उनको फंड्स मिलते हैं, ताकि जो ज़्यादा पिछड़े हुए स्टेट्स है उनका भी जो है वेलफेयर ध्यान में रखा जा सके। साथ ही में उन्होंने ग्रांट्स इन एड की बात की है, जहाँ पे उन्होंने बोला अपार्ट फ्रॉम ग्रांट्स जैसे कि मिलती हैं रेवेन्यू डेफिसिट ग्रांट्स या फिर ग्रांट्स जो लोकल बॉडीज को दी जाती हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट ग्रांट्स, इनके अलावा फाइनेंस कमीशन जो है फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन उन्होंने प्रपोज किया है कि एक फ्रेमवर्क आप बनाए for sector specific as well as performance based based grants. जैसे कि हमने बात की थी कि नेशनल स्कीम्स एंड पॉलिसीज के लिए एक मॉनिटर जो किया जा सके परफॉर्मेंस क्राइटेरिया वो ये है, ठीक है। तो जहां जहां पे जो है परफॉर्मेंस बेटर होगी उस उसके अकॉर्डिंगली जो है आपको फंड्स मिलते रहेंगे। साथ ही में फाइनेंस करने की बात की गई of security related expenditure. So in this regard commission ने जो है बात की है ऑफ कॉन्स्टिट्यूटिंग एक्सपर्ट ग्रुप, जहां पे ministry of defence, home affairs and finance के जो है लोग आएंगे। उससे उनकी बातचीत के बाद जो है कुछ रिकमेंडेशंस जो हैं वो आगे आएंगी। अभी जो है कुछ चीज़ें जो कि मद्देनज़र रखी जा रही हैं वो है कि आप जो है सेटअप कीजिए एक नॉन लैप्सेबल फंड्स, बेसिकली जो लैप्स नहीं करेगा, जहाँ पे आप लेवी भी कर सकते हैं एक सेस और इस सेस के थ्रू जो है इस फंड के अंदर पैसे आएंगे। आप मोनेटाइज कर सकते हैं जो सरप्लस लैंड और बाकी एसेट्स है। साथ ही में आप टैक्स फ्री जो डिफेंस बॉन्ड्स है उनको भी लॉन्च कर सकते हैं, जैसे जैसे कि म्यूनिसिपल बॉन्ड्स लॉन्च होते हैं for a specific purpose, right, उस म्यूनिसिपैलिटी के लिए, उसकी तरह आप डिफेंस बॉन्ड्स जो है उनको भी लॉन्च कर सकते हैं। साथ ही में जो प्रोसीड्स है डिसइन्वेस्टमेंट की उसको भी आप यूज कर सकते हैं इस सिक्योरिटी एंड डिफेंस फंड के लिए, ठीक है। जो टर्म है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का उसको एक्सटेंड कर दिया गया था, राइट, गिवन जो एक्सीजेंसीज आई थी, जैसे कि हमने पहले भी बात की फेडरल रिलेशंस के अंदर जो चेंजेस आए, कोविड नाइन्टीन का जो आउटब्रेक हुआ। जो रिकमेंडेशंस है इंपॉर्टेंटली फाइनेंस कमीशन की वो एडवाइजरी होती है इन नेचर, एंड इनका काम क्या होता है कि एक फाइनेंशियल बैलेंस जो है ये बना के रखे जा सके सेंटर और state governments as well as various states के बीच में। साथ ही में ये एड करते हैं डिवाइसिंग नॉवल मेथड्स, जैसे कि फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन ने किया है, ताकि जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं स्टेट के पास, राइट, पूरी कंट्री के पास, वो ढंग से यूटिलाइज हो सके for the welfare of one and all.